आज के टाइम पर एयरलाइन इंडस्ट्री बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है। हमारे देश के ऐसे बहुत सारे युवा हैं जो एयरलाइन इंडस्ट्री में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं। एयरलाइन इंडस्ट्री में आप भविष्य में बहुत अच्छे रोज़गार के अवसर देख सकते हैं। और इसका एक मेन कारण ये भी है कि आज हर व्यक्ति एरोप्लेन से ही सफ़र करना चाहता है, क्योंकि एक तो ये समय की बचत करता है और साथ में ही ये एक स्टेटस का सिंबल भी बनता है। सिविल aviation की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत की एयरलाइन इंडस्ट्री वर्ल्ड की तीसरी सबसे बड़ी घरेलू उड़ानों वाली इंडस्ट्री है। इसी बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर रोज़गार के कितने ज़्यादा अवसर होने वाले हैं। आज की इस वीडियो में मैं जिस जॉब की बात करने वाला हूँ, उस जॉब को एयरलाइन इंडस्ट्री की बैकबोन कहा जाता है। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर के बारे में। एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर बनने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, फ्यूचर में एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर का क्या स्कोप है, और अगर आप एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर बनना चाहते हैं तो आपको कौन से कोर्सेज करने होंगे। ये पूरी डिटेल जानने के लिए आप मेरे वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा channel off the beat. Aircraft maintenance engineer की जॉब बहुत ही ज़िम्मेदारी वाली जॉब होती है। किसी भी एयरपोर्ट से जब कोई जहाज़ उड़ता है तो सबसे पहले एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर उस जहाज़ को अच्छी तरह से चेक करता है, उसमें कोई खराबी तो नहीं है, उसके इंजन ठीक काम कर रहे हैं, उसके अंदर सारे इंस्ट्रूमेंट अच्छे से काम कर रहे हैं। पूरी तरह से संतुष्ट होने के बाद ही एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर उस जहाज़ को उड़ने की परमिशन देता है। एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर की एक छोटी सी गलती उस जहाज़ में बैठे हुए 300 पैसेंजर की लाइफ को खतरे में डाल सकती है, इसलिए ये एक बहुत ही ज़िम्मेदारी वाली जॉब होती है। एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर बनने के लिए आपको एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियरिंग का कोर्स करना होता है, जिसकी अवधि तीन से चार साल की होती है। एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियरिंग की कितनी फीस है, ये इसे कौन से कॉलेज से किया जाए, कौन से सब्जेक्ट हैं और कैसे इसमें एडमिशन होता है, इसकी सारी डिटेल जानने के लिए आप मेरी दूसरी वीडियो को देख सकते हैं। एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियरिंग करने के बाद आप अपना career aircraft maintenance and manufacturing, civil aviation, इसके अलावा सिविल डिफेंस फोर्सेज में भी बना सकते हैं। अगर हम एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर की सैलरी की बात करें तो स्टार्टिंग में 25 से तीस हजार प्रति महीना उसको सैलरी मिल सकती है। वहीं तीन से चार साल का एक्सपीरियंस होने के बाद में एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर को लगभग एक लाख रुपए महीना सैलरी मिलती है। तो दोस्तों, एयरलाइन इंडस्ट्री से संबंधित ऐसी और भी नौकरियों के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं आगे ऐसी और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ।